Hello students, hi everyone. चलिए बच्चों ईएमआई के डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं, बातचीत करते हैं अब हम एप्लीकेशंस ऑफ फैराडे लॉ के बारे में। देखो भाई, मैंने आपको ईएमआई में दो बातें बताई। सबसे पहले फैराडे लॉ क्या है, सेकंड हमने बातचीत की लेंज लॉ क्या है। आज हम बातचीत करेंगे बेटा फैराडे लॉ से जो ईएमएफ इंड्यूस होता है उसका अमाउंट डिफरेंट डिफरेंट केसेस में क्या होगा। That means हम बातचीत करेंगे एप्लीकेशंस ऑफ फैराडे लॉ के बारे में। आज का ये जो लेक्चर है बच्चों, इसमें हम Motional Emf कवर करेंगे। किसी भी कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराकर कितना ईएमएफ इंड्यूस होता है इसके बारे में बातचीत करेंगे। जनरली मैंने देखा है NEET एग्जाम में एक क्वेश्चन हमारा इस Motional Emf से आता है, क्योंकि इसमें डायरेक्शन भी पूछ लेता है, साथ के साथ मैग्नीट्यूड भी पूछ लेता है। तो जो अभी तक हमने पढ़ा फैराडे लॉ और लेंज लॉ, उसका भी कॉन्सेप्ट इसमें अच्छा खासा इन्वॉल्व हो जाता है। तो आज के लेक्चर को अच्छे से समझना, एक एक पॉइंट को बारीकी से समझना। अगर आपको ये समझ में आ गया तो इसके आने वाले अगले जो भी लेक्चर हैं उनको समझने में भी आपको बड़ी आसानी होने वाली है। चलिए भाई, देखो बच्चों, टॉपिक का नाम है हमारा Motional Emf। ईएमएफ वर्ड का मतलब हमें पता है, ईएमएफ मीनिंग हो गया वोल्टेज। ओनली मुझे यहाँ पर मोशनल वर्ड को समझना है। मोशनल का सीधा सा मीनिंग हो गया मोशन, that means कोई भी पर्टिकुलर मूवमेंट के कारण वोल्टेज जो प्रोड्यूस हो रहा है that is called Motional Emf। अब इस बात को मैं आपको समझाता हूँ, कहने का मतलब क्या है। मान लो ये हमें बेटा कोई भी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है जिसकी डायरेक्शन है अपनी इनवर्ड। ये कोई भी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, इसकी डायरेक्शन अपनी किधर है, इनवर्ड, राइट। अब मैं बोल देता हूं बच्चों, इसमें कोई भी अपना एक एक कंडक्टर रखा हुआ है। ये देखिए बच्चों, ये कोई भी आपको रेल्स दी हुई हैं, ठीक है, और यहाँ पर हमारा ये कोई भी एक कंडक्टर रखा हुआ है, ठीक है, जिसकी लेंथ है एल। और ये कंडक्टर एक पर्टिकुलर वेलोसिटी v से, एक यूनिफॉर्म वेलोसिटी v से इस एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में मूव कर रहा है। आपको क्या बोला है, ये कोई भी कंडक्टिंग रेल्स हैं, रेल्स जैसे पटरी की रेल्स हो, पटरी होती हैं ट्रेन की, ठीक है, और यहाँ पर ये कोई भी कंडक्टर है जो कि मूविंग है, ये v velocity से आगे जा रहा है। तो ओवरऑल मैं बोल दूंगा ये जो कंडक्टर है ये मूव कर रहा है, तो इसके कारण जो ईएमएफ आएगा उसको हम Motional Emf भी बोलते हैं और इंड्यूस ईएमएफ तो हम बोलते ही हैं।
तो पहला जो क्वेश्चन हमारा यहाँ पर फ्रेम होता है, कंडक्टर के मूवमेंट के कारण कितना ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, उसका अमाउंट क्या होगा, करंट कितना होगा, इन सब के रेस्पेक्ट में हमारे न्यूमेरिकल आते हैं। तो इस बात को समझने का ट्राई करते हैं कितना ईएमएफ यहाँ पर इंड्यूस होगा। ठीक है, अब देखिए आपने पढ़ा है as per Faraday's law, as per Faraday's law, if any way magnetic flux is changing then induced EMF will produce and the amount of induced EMF is equal to minus of d phi over dt, minus Lenz से आ गया था। ठीक है, तो बस मैं ये आइडेंटिफाई कर लूं यहाँ पर अगर मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज हो रहा है तो ईएमएफ इंड्यूस होगा जिसका अमाउंट होगा दिस वन। अब देखिए इनिशियली लेट्स से ये कंडक्टर इस पोजीशन पे था, तो इसका जो इफेक्टिव क्लोज एरिया हो गया वो इतना सा हो गया। इस इफेक्टिव क्लोज एरिया में से मैग्नेटिक फील्ड पास हो रहा है, अल्टीमेटली इस इफेक्टिव एरिया से कोई ना कोई मैग्नेटिक फ्लक्स एसोसिएटेड है, राइट। एक टाइम पे ये कंडक्टर मूव करके बेटा यहाँ पर आ जाता है, एक टाइम पे ये जो कंडक्टर है अपना ये मूव करके इस पोजीशन पे आ जाता है। अगर कंडक्टर यहाँ आ गया तो इफेक्टिव एरिया में चेंज हो गया, अल्टीमेटली अब ज़्यादा मैग्नेटिक फ्लक्स पास हो रहा है, राइट। पहले इतने एरिया से मैग्नेटिक फ्लक्स पास हो रहा था, अब एरिया बढ़ गया। और अगर एरिया में बच्चों चेंज हो रहा है तो मैं बोल दूंगा यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स में भी चेंज होगा, और मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज होगा तो ईएमएफ तो इंड्यूस होगा ही होगा, राइट। चेक करते हैं कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा। लेट से अब ये मूव करके एक्स डिस्टेंस पे आ जाता है, ठीक है। तो अगर बच्चों मैं यहाँ पर लिखूंगा induce EMF that is equal to minus के D over D T, phi को हम क्या लिख सकते हैं बेटा, B A cos of theta. अगर मैं यहाँ पर लिखूंगा बच्चों induce EMF that is minus के डी ओवर डी टी, देखिए भाई मैग्नेटिक फील्ड अंदर है, एरिया वेक्टर भी आउटवर्ड सेंस में अंदर ले लिया तो थीटा हो गया जीरो, कॉस जीरो हो जाएगा वन। मैग्नेटिक फील्ड है अपना बी जो कि फिक्स है। अगर एरिया लिखूंगा तो ये एक रेक्टेंगल हो गया, लेंथ एल और ये विड्थ एक्स है, तो एरिया आ जाएगा एल इंटू एक्स, करेक्ट। अगर बच्चों मैं इसको सॉल्व करता हूँ, जो जो कांस्टेंट है उसको बाहर निकाल लो, माइनस के बी एल बाहर आ गया, ये होगा हमारा D x over D T. Overall amount of induce E M F that is equal to आ जाएगा हमारा वी एल बी। कितना ई एम एफ यहाँ पर इंड्यूस होने वाला है विच इज इक्वल टू होगा वी एल बी, ठीक है। कोई भी कंडक्टर अगर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में मूव कर रहा है, इस तरीके से अगर मूव कर रहा है, उसके मैग्नेटिक फ्लक्स में अगर चेंज हो रहा है तो उसमें ई एम एफ इंड्यूस होगा, डेफिनेटली इंड्यूस होगा, and value of induce E M F which is equal to होगा वी एल बी। आई बात समझ में? बी तो हो गया बेटा magnetic field, L is a perpendicular length and V is a speed of this conductor, right. तो सबसे पहली बात हो गई that E M F is also called motional E M F.
तो सबसे पहली तो बात होगी कितना ईएमएफ यहाँ पर इंड्यूस होगा, ठीक है। इस बात को अभी बहुत सारी डिटेल्स के साथ भी हम डिस्कस करेंगे। अलग-अलग कंडक्टर को टेढ़ा रखेंगे, उल्टा रखेंगे, वर्टिकल रखेंगे, हॉरिजॉन्टल रखेंगे, हर तरीके से रख के इस बात को समझेंगे। पहले हम स्टैंडर्ड फॉर्मेट समझने का ट्राई कर रहे हैं। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर पहली बात अगर मैं बातचीत करूं इंड्यूस्ड ईएमएफ की, तो ईएमएफ तो हमारा कितना इंड्यूस हुआ यहाँ पर, बी एल बी। ईएमएफ तो कितना इंड्यूस हुआ बच्चों हमारा, बी एल बी। अगर मैं बेटा यहाँ पर बातचीत करूं Induced Current की, कि करंट यहाँ पर कितना इंड्यूस होगा, तो मैं बोल सकता हूं डेट इज इक्वल टू होगा induced EMF upon resistance of circuit, upon resistance of circuit. That means that is equal to आएगा अपना V L B upon R. If I consider resistance of this circuit that is equal to है कैपिटल आर, तो यहाँ पर करंट भी फ्लो होने लगेगा। करंट कितना आएगा अपना E upon R, that is V L B upon R, right. तो दो बातें हो गई। तीसरी बात आती है डायरेक्शन क्या होगी करंट की। अब देखिए डायरेक्शन एक तो मैं आपको बताऊंगा लेंज लॉ से। लेंज लॉ से निकालते हैं। क्रॉस मतलब होता है सर जी नॉर्थ पोल, एरिया बढ़ रहा है मतलब फ्लक्स बढ़ रहा है, बढ़ रहा है तो सर यहाँ पर नॉर्थ पोल बनेगा, नॉर्थ मतलब एंटी क्लॉकवाइज, करंट कुछ ऐसे जाएगा। अरे बढ़ने के पर सेम पोल, नॉर्थ मतलब एंटी क्लॉकवाइज, करंट ऐसे जाएगा, मतलब कि बैटरी की पोलैरिटी ऐसे होगी, क्योंकि करंट पॉजिटिव प्लेट से निकलता है। अगर यहाँ पर बैटरी बनाओगे तो ये बैटरी की पोलैरिटी ये होगी जिसका ईएमएफ है अपना बी एल। आई बात समझ में नहीं आई, क्लियर। दूसरा तरीका क्या है बेटा, एक तो हो गया लेंज लॉ से। अगर मैं यहां पर थर्ड बातचीत करूं direction of induce current, direction of induce current, अगर इसके लिए बातचीत की जाए तो इसको हमने निकाला बेटा लेंज लॉ से, जो कि हमारा क्या आ गया एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। इसका एक ऑल्टरनेट वे भी पॉसिबल है, that is right hand rule. इसका जो ऑल्टरनेट वे पॉसिबल है उसको हम बोलते हैं बेटा राइट हैंड रूल। जैसे अगर मैं यहाँ पर बातचीत करूँ, फिंगर्स को आपको इसी तरीके से अरेंज करना है जैसे हम मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट में लेफ्ट हैंड रूल में अप्लाई करते थे। मतलब कि एक तो होता है बेटा थंब, एक होती है हमारी ये फिंगर, एक होती है बेटा बड़ी फिंगर और ये दो, ठीक है। बड़ा गंदा सा हाथ मैंने बनाया है, ठीक है। ये तीन चीज़ें अपनी होती हैं।
आ रही बात समझ में? अगर बेटा यहाँ पर मैं बातचीत करूँ, ये जो फोर फिंगर है इसको तो रखना है मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, ठीक है। फोर फिंगर को तो हमें किधर रखना है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में। बेटा हमारी मिडल फिंगर है, इसको रखना है हमें करंट की डायरेक्शन में, मतलब कि ये बताएगी हमें बेटा करंट की डायरेक्शन। और जो थंब है बेटा इसको रखना है हमें मोशन की डायरेक्शन में, जिधर भी हमारा कंडक्टर मूव कर रहा है उस डायरेक्शन में रखना है, ठीक है। मैंने हालाँकि लेंज लॉ से आपको बताया कैसे आप डायरेक्शन निकाल सकते हो, लेकिन लेंज लॉ के अलावा राइट हैंड रूल भी आप पढ़ सकते हो, राइट हैंड रूल से भी निकाल सकते हो। इस तरीके से पोजीशंस रखनी है, four finger magnetic field, thumb को करंट की डायरेक्शन में, तो मिडल फिंगर बताएगी डायरेक्शन ऑफ करंट। जैसे अगर मैं बेटा पिछले वाले रिजल्ट में वेरीफाई करता हूँ, फोर फिंगर को मैग्नेटिक फील्ड, थंब को वेलोसिटी की डायरेक्शन में रखा तो मिडल फिंगर ऊपर जा रही है, डेट मीन्स करंट ऊपर जाएगा, जो सीधा सीधा हमारा आइडेंटिफाई हो रहा है। तो डायरेक्शन ऑफ Induced Current को एक तो हम लेंज लॉ से निकाल सकते हैं, here second possibility is a right hand rule, right. तो तीन बातें तो हमारी बेटा ये हो गई, इंड्यूस ईएमएफ कितना होगा, Induced Current क्या होगा एंड डायरेक्शन ऑफ करंट क्या होगा। और क्या-क्या बातचीत हम यहाँ पर कर सकते हैं और क्या-क्या रिजल्ट हम यहाँ पर निकाल सकते हैं, इस चीज को समझते हैं। देखो बच्चों, जैसे ही ये कंडक्टर मूव करने लगा तो इसमें करंट फ्लो हुआ, तो अब इसको मैं बोल सकता हूँ that is a current carrying conductor. इसको हम क्या बोल सकते हैं, ये हो गया हमारा करंट कैरिंग कंडक्टर, सही बात है। ये जो करंट कैरिंग कंडक्टर है ये मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है। अगर current carrying conductor magnetic field में रखा जाए तो उस पर अप्लाई होता है मैग्नेटिक फोर्स। तो आपसे एक पूछ लेता है इस पर कितना मैग्नेटिक फोर्स अप्लाई होगा, ठीक है। अगर बेटा मैं मैग्नेटिक फोर्स के डायरेक्शन की बातचीत करूं तो हमेशा मैग्नेटिक फोर्स हम निकालते हैं लेफ्ट हैंड रूल से। फोर फिंगर को मिडल मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, मिडल फिंगर को करंट की डायरेक्शन में, तो इस पर अपोजिट डायरेक्शन में अप्लाई होगा मैग्नेटिक फोर्स। तो आपको यहाँ पर पूछ लेता है मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक फोर्स क्या होगा, तो हमारा जो फोर्थ रिजल्ट है that is a magnetic force on current carrying conductor, magnetic force on current carrying conductor. आपने पढ़ रखा है that is denoted by F M which is equal to होता है I L B sine theta, right. सीधा सीधा फॉर्मूला यहाँ पर आप बना सकते हो, magnetic force that is equal to value of I तो अपना कितना है V L B upon R, length कितनी है बेटा एल, मैग्नेटिक फील्ड है बी, और अगर मैं थीटा की बातचीत करूं तो लेंथ और मैग्नेटिक फील्ड परपेंडिकुलर है, साइन 90 हो जाएगा 1, then the magnetic force on current carrying conductor which is equal to आएगा V square L square V upon R. कितना मैग्नेटिक फोर्स लगेगा, V square L square V upon R, इतना मैग्नेटिक फोर्स यहाँ पर अप्लाई होगा, राइट। फोर्थ हो गया। फिफ्थ एक और टर्म आपसे पूछ लेता है बेटा, power imparted by magnetic force, कितना पावर मैग्नेटिक फोर्स इसको दे रहा है, चाहे वो सपोर्टिंग सेंस में हो या वो अपोजिंग सेंस में हो। तो आपने पढ़ रखा है बेटा power that is equal to होता है फोर्स इनटू वेलोसिटी। पावर क्या होगा, फोर्स इनटू वेलोसिटी। बस यहाँ वैल्यूज पुट कर दो। फोर्स तो हमारा आया बेटा V square L square velocity upon R multiplied by velocity. Ultimately यहाँ पर बन जाता है बेटा power that is equal to होगा V square L square V square upon R. ठीक है, तो दो नई टर्म मैंने यहाँ पर ऐड की है, एक है बच्चों मैग्नेटिक फोर्स, एक है पावर। सीधा सीधा फॉर्मूला है, बहुत ज़्यादा सोचने का नहीं है। स्टैंडर्ड चीज़ें तो हमारी यही थी, induce EMF, induce current and direction of induce current. Fourth मैंने आपको बताया कितना मैग्नेटिक फोर्स इस कंडक्टर पर अप्लाई होगा। फिफ्थ मैंने बताया कि कितनी पावर वो इसको इम्पार्ट करेगा। फोर्स तो हमारा अप्लाई होगा, उसको तो हमने बड़ी आसानी से डिटरमाइन कर लिया। जो पावर ये इम्पार्ट करने वाला है डेट is equal to आएगा B square L square velocity square upon of resistance. यहां तक कोई डाउट नहीं है? चलिए तो देखिए बच्चों, पहली बात हो गई मोशनल कंडक्टर की। अगर कोई कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड में मूव कर रहा है, किसी भी तरीके से मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज हो रहा है, तो डेफिनेटली ईएमएफ इंड्यूस होगा and amount of induce EMF होगा बी एल बी। ठीक है, सिक्स अगर मैं बातचीत करूं और क्या-क्या पूछ सकता है आपसे, आपसे पूछ सकता है अमाउंट ऑफ इंड्यूस चार्ज। देखो इसके बारे में भी पूछ लेता है कि इंड्यूस चार्ज कितना होगा, डेल्टा क्यू की वैल्यू अपनी क्या होगी। इसको कैसे लिखा जाए, तो देखिए आपने पढ़ रखा है बेटा Induced Current ये होता है इंड्यूस ईएमएफ अपॉन रेजिस्टेंस। ठीक है, अगर मैं इंड्यूस ईएमएफ की बातचीत करूं तो ये होता है rate of change in magnetic flux, right. अगर बेटा मैं यहाँ पर लिखूंगा करंट को, तो current is a rate of flow of charge with respect to time, that is equal to आएगा one upon R delta phi upon delta T. तो यहाँ से हम ओवरऑल डिफाइन करते हैं, here induced charge that is denoted by delta Q which is equal to आता है delta phi upon R, which is equal to कितना आता है डेल्टा फाई अपॉन आर। ठीक है, तो अगर इंड्यूस चार्ज भी आपसे पूछ ले उसको भी आप निकाल सकते हो। छह कॉन्सेप्ट हमारे हो गए, वैल्यू ऑफ इंड्यूस चार्ज होगी डेल्टा फाई अपॉन आर। यहाँ तक क्लियर। अब तक मैंने जितना भी आपको पढ़ाया है, अब मैं पहले इस पर न्यूमेरिकल कराऊंगा, एक बार हम इसके रिलेटेड न्यूमेरिकल को सॉल्व कर लेंगे, फिर बातचीत करेंगे बेटा हम आगे के कॉन्सेप्ट की। देखिए मान लो आपको बेटा ये कोई भी एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है, Strength of this uniform magnetic field is 5 tesla. इसकी स्ट्रेंथ अपनी कितनी है बेटा? 5 टेस्ला। आ रही बात समझ में? अब मैं ऐसे बोल देता हूं कि ये बेटा कोई भी लूप मैंने इस एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखा है, जिसमें ये बेटा रेजिस्टेंस कुछ इस तरीके से अपने कनेक्टेड लिख रहे हैं आपको। इनकी वैल्यू ले लेते हैं, चलो सबकी वैल्यू है 4 ओम, इसकी वैल्यू है बेटा 4 ओम, इसकी वैल्यू है 4 ओम, इसकी वैल्यू है 4 ओम, और डेट इज आल्सो 4। ठीक है, सबकी वैल्यू हम ले लेते हैं। इधर भी एक रेजिस्टेंस लगा देते हैं कि इधर भी एक रेजिस्टेंस है जिसकी इसकी वैल्यू है 6 ओम, राइट। ये कंडक्टर मूव कर रहा है with a velocity of 2 centimetre per second. ये पूरा जो सिस्टम है ये मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकल रहा है with a velocity of 2 centimetre per second. Then determine induced current. आपको बताना है इसमें Induced Current कितना होगा। एकदम आसान सी प्रॉब्लम है, क्वेश्चन को नोट डाउन करो और सॉल्व करना स्टार्ट करो। कोई भी कंडक्टर ऐसे लूप है, कंडक्टिंग लूप मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकल रहा है, अमाउंट ऑफ इंड्यूस्ड ईएमएफ इसमें कितना होगा, ठीक है, इसके बारे में हमें सोचना है। कैसे सॉल्व करेंगे, जो अटेम्प्ट कर रहे हैं वो वीडियो को पॉज करो और अपना सॉल्व करना स्टार्ट करो। बाकी मेरे साथ समझ लो किस तरीके से बच्चों हमें इसे सॉल्व करना है। देखो यार, एकदम आसान सी बात है, अगर ये लूप बाहर निकल रहा है, ये कंडक्टर मूव कर रहा है, तो इसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा, ठीक है, and amount of induce EMF that is equal to होगा बीएलबी। लेट से इसकी लेंथ जो मैं देना भूल गया हूँ, इसकी लेंथ है 20 सेंटीमीटर। आ रही बात समझ में? तो इसमें ईएमएफ कितना इंड्यूस होगा, बीएलबी। अगर कोई भी कंडक्टर परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाए, परपेंडिकुलर का सेंस क्या है, इस बात को मैं आगे और भी अच्छे से क्लियर करने वाला हूँ। जब मैं कंडक्टर्स को टेढ़ा मेढ़ा रखूँगा तो आपको और भी बातें क्लियर हो जाएगी। अभी इतना समझ लो, अगर कोई भी कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखा है और वो कंडक्टर मूव कर रहा है तो डेफिनेटली उसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा and amount of induce EMF होगा बच्चों हमारा वीएलबी। अगर मैं वैल्यू लिखूं तो बी तो है बेटा 5, लेंथ है बेटा 0.2 एंड वेलोसिटी है बेटा 0.02 मीटर पर सेकेंड। सेंटीमीटर को किसमें बदल लिया, मीटर में। यहाँ से अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो ये हो गया बेटा 1, ये हो गया बेटा हमारा 0.2, तो ओवरऑल ये आएगा 2 into ten to the power minus two volt.
इतना ईएमएफ अपना इंड्यूस होगा। Amount of induce EMF which is equal to होगा two into ten to the power minus two volt, right. But हमें तो क्या निकालना है, Induced Current. अगर मैं यहाँ पर Induced Current की बातचीत करूँगा तो ये क्या होगा, induce EMF upon R effect. मुझे ये पता लग जाए इसका नेट रेजिस्टेंस कितना है तो मैं बता दूँगा Induced Current इसमें कितना होगा। अब बस नेट रेजिस्टेंस हमें निकालना है। हाँ जी, अगर मैं बेटा इनको चेक करता हूँ तो यहाँ पर बेटा आपको चेक करना होगा इनमें पैटर्न हमारा कैसा बन रहा है, ठीक है। इनका पैटर्न अगर मुझे पता लग जाए तो मैं बता दूँगा यहाँ पर इंड्यूस ईएमएफ क्या होगा। अगर मैं यहाँ पर चेक करूँ तो ये मैंने थोड़ा क्वेश्चंस को यहाँ पजल कर दिया है। जैसे अगर मैं बोलता हूँ बेटा ये ए पॉइंट है, ये अपना बी पॉइंट है, ये अपना सी पॉइंट और ये डी है। यहाँ अगर करंट I आ रहा है तो करंट आगे डिस्ट्रीब्यूट होगा, फिर हमारा करंट नीचे आएगा और कुछ ना कुछ करंट हमारा इसमें भी जाना चाहिए। बात आ रही है समझ में? ये आपको एक तरह से व्हीट स्टोन दिख रहा है, पढ़ रखा है ना आपने, इन एंड्स पर बैटरी कनेक्टेड है तो ये व्हीट स्टोन है, व्हीट स्टोन है तो ये वाला पॉइंट तो ये वाला रेजिस्टेंस तो अपना हट जाएगा, ठीक है। दिख गया, ये जो रेजिस्टेंस है ये तो हट जाएगा, व्हीट स्टोन हो गया ये। चलिए इसको हटा दिया, चार चार दो, चार चार दो और दो और दो हो गया एक। नेट रेजिस्टेंस कितना बना, चार और सॉरी चार चार आठ, चार चार आठ, दोनों सीरीज में आठ ओम आठ ओम आठ आठ से ये बन गया चार ओम का। इसका नेट रेजिस्टेंस आया चार ओम, जो सिक्स ओम के साथ पैरेलल में कनेक्टेड है, तो नेट टोटल इफेक्टिव बन गया टेन ओम। तो ये आया two into ten to the power minus two upon ten, that will become two milli ampere. कितना करंट इस सर्किट में फ्लो होगा, विच इज इक्वल टू होगा टू मिली एम्पियर। इस टाइप से हमसे प्रॉब्लम पूछ लेता है, जो मैंने पहले आपको Motional Emf बताया है। अगर कोई भी कंडक्टर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में मूव कर रहा है, डेफिनेटली ईएमएफ इंड्यूस होगा, विच इज इक्वल टू होगा बी एल बी, आई होगा ये। यहाँ पर मैंने करंट इलेक्ट्रिसिटी का भी कॉन्सेप्ट लगा दिया था, राइट। चलिए अगली बातचीत करते हैं। लेट से मैं नेक्स्ट क्वेश्चन बोल देता हूँ बच्चों। आपको बोला है कि value of earth magnetic field that is equal to है five into ten to the power minus three tesla, ठीक है। और कोई भी एरोप्लेन है, बहुत ही गंदी आकृति बनाई है मैंने, ठीक है, मान लो ये कोई भी एरोप्लेन है, ठीक है, and that is moving from west to east, it is moving from west to east, right. आपको बोला है बेटा कि अर्थ मैग्नेटिक फील्ड है, हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल तो इतना है, वर्टिकल अर्थ मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू मैं बोल देता हूँ, डेट इज इक्वल टू है four into ten to the power minus three tesla. Vertical अपना इतना है, ठीक है। इसकी जो प्लेन की जो लेंथ दी हुई है हमें, डेट इज इक्वल टू दी हुई है, विच इज इक्वल टू है लेट से टेन मीटर।
आ रही बात समझ में? प्लेन की लेंथ कितनी है? 10 मीटर, और इसकी जो वेलोसिटी है डेट इज इक्वल टू हमें दी हुई है 100 मीटर पर सेकेंड। तो इसमें इंड्यूस ईएमएफ कितना होगा? ठीक है, प्लेन की ये वाली लेंथ है 10 मीटर और ये जो विंग्स वाली लेंथ है इसको भी हमें दिया हुआ डेट इज इक्वल टू है बच्चों, इसको हम ले लेते हैं 5 मीटर। विंग्स वाली जो लेंथ है 5 मीटर, ये वाली लेंथ है 10 metre. Horizontal vertical magnetic field दिया, वेलोसिटी दी हुई है, इंड्यूस ईएमएफ हमें निकालना है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसमें सोच के देखो इंड्यूस ईएमएफ की वैल्यू क्या होगी। बाकी मेरे साथ समझ लो कैसे निकालेंगे। देखो यार, मैंने आपको बताया है कि अगर मैं हॉरिजॉन्टल मैग्नेटिक फील्ड की बातचीत करूं तो ये तो अप्लाई होता है बेटा हमारा south pole to north pole, और अगर मैं वर्टिकल मैग्नेटिक फील्ड की बातचीत करूं तो ये अप्लाई होता है हमारा अंदर की तरफ। ठीक है, ये हमारा किधर अप्लाई होगा? अंदर की तरफ। अब देखिए, अगर मैं बेटा यहाँ पर इस वाली लेंथ के लिए बातचीत करूंगा, ये वाला लेंथ वेक्टर इधर है, इसकी वेलोसिटी वेक्टर भी इधर है, ये दोनों पैरामीटर पैरेलल हो गए। मैंने जो आपको कॉन्सेप्ट बताया है उसमें बताया कि मैग्नेटिक फील्ड परपेंडिकुलर होना चाहिए, लेंथ हमारी वाई में है, अगर वेलोसिटी एक्स में, तीनों आपस में परपेंडिकुलर हैं तो इंड्यूस ईएमएफ आता है वीएलबी। ठीक है, यहाँ पर लेंथ और वेलोसिटी बेटा पैरेलल हो गए, तो इस वाली लेंथ के लिए तो कोई भी ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा। या इधर मैं बातचीत करूं, ये वाली लेंथ जो है विड्थ है और बी एच यहाँ पर दोनों पैरेलल हो गए, तो बी एच के हिसाब से भी कोई भी ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा। यहाँ पर बेटा काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, अगर आप इसको देखो, वीवी तो अंदर की तरफ है, ठीक है, इसकी वेलोसिटी है एक्स में, लेंथ कौन सी काउंट होगी अपनी वाई वाली। तीनों पैरामीटर हमारे क्या होने चाहिए, परपेंडिकुलर। वीवी तो अंदर, वेलोसिटी ले ली एक्स में, तो बेटा लेंथ हमारी कौन सी काउंट होगी, वाई वाली। डेट में मैं बोल दूंगा वेलोसिटी तो होगा बेटा इसका 100 आई कैप, लेंथ जो काउंट होगी डेट इज अ 5 जे कैप, और वर्टिकल मैग्नेटिक फील्ड हमारा काउंट होगा डेट इज 4 into ten to the power minus three minus K cap. तीनों मुझे परपेंडिकुलर कंपोनेंट लेने हैं। बी एच के लिए बेटा ये पैरेलल बन रहा है, अगर बी एच के लिए मैं देखूं तो लेंथ और वेलोसिटी पैरेलल है, मतलब बी एच के हिसाब से ई एम एफ नहीं आएगा। यहाँ पर ई एम एफ इनके हिसाब से आएगा, तो इंड्यूस ई एम एफ होगा वी बी, ये वाली लेंथ और ये वेलोसिटी, तो अमाउंट बनेगा 4 into ten to the power minus three multiplied by five multiplied by hundred, ये हो गया फाइव इंटू फोर ट्वेंटी, तो डेट इज इक्वल टू आ जाएगा 2 वोल्ट। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो इस ऐसे क्वेश्चंस की मैं और प्रैक्टिस कराता हूँ, कौन सा हमें मैग्नेटिक फील्ड लेना होता है, कौन सी लेंथ लेनी होती है, कौन सी हमें वेलोसिटी लेनी होती है जब हमें काफ़ी सारे मैग्नेटिक फील्ड दिए जाएं। पहले कॉन्सेप्ट को इधर कंपाइल करते हैं। आपको ये बात समझ में आनी चाहिए कि कोई भी कंडक्टर को अगर मैंने एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराया है तो ई एम एफ इंड्यूस होगा विच इज इक्वल टू होगा वी एल बी, करंट आएगा बेटा V L B upon R, force इतना होगा और पावर ये होगी। ये बात क्लियर।
कैसा क्वेश्चन इस पे फ्रेम हो सकता है। इस क्वेश्चन को मैंने एक करंट वाले कॉन्सेप्ट से भी ले लिया, डायरेक्ट क्वेश्चन मैंने कराया नहीं। डायरेक्ट क्वेश्चन तो आप खुद ही कर सकते थे कि मुझे ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है और ये मूव कर रहा है वी वेलोसिटी से, एल लेंथ है, तो सीधा सीधा बोलते सर इंड्यूस ईएमएफ होगा वी एल वी, वैल्यू दे देता तो वैल्यू भी लिख देते। डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं कराया मैंने, यहाँ पे करंट यूज में ले लिया। ये एक अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पर बेटा हमारा वर्टिकल मैग्नेटिक फील्ड काउंट होगा, ना कि हॉरिजॉन्टल। ये बात काफ़ी स्टूडेंट्स को अभी क्लियर अच्छे से हो नहीं पाई होगी। अब इस कॉन्सेप्ट को मैं और अच्छे से क्लियर करता हूँ। देखो अब मैं टेढ़े मेढ़े कंडक्टर्स भी लूँगा जिससे हमारी ये वाली बातें अच्छे से क्लियर हो जाएं। इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट सिखा देता हूँ। देखो यार, लेट से ये कोई भी मुझे एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है, ठीक है, और इस एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में ये कोई भी एक कंडक्टर है जो मूव कर रहा है। ये मैं बोल देता हूँ एक, ये एक कंडक्टर है, ये इस एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है, ठीक है। Length of this conductor is L. Concept समझ लेना, यहाँ से आपको डायरेक्शन की सारी बातें क्लियर हो जाएंगी, कौन सा मैग्नेटिक फील्ड हम लेते हैं, कौन सी लेंथ लेते हैं। अब देखिए बच्चों, कंडक्टर है तो कंडक्टर में प्रेजेंट होंगे फ्री इलेक्ट्रॉन। डेट मीन मैं बोल दूंगा अगर कंडक्टर मूव कर रहा है तो इसमें प्रेजेंट फ्री इलेक्ट्रॉन भी मूव कर रहे हैं। फ्री इलेक्ट्रॉन किधर जा रहा है, आगे की तरफ। That means charge external magnetic field में मूव कर रहा है, राइट। और अगर बेटा चार्ज एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में मूव करेगा तो यहां अप्लाई होगा magnetic force, correct. And the direction of magnetic force is determined by left hand rule. Four finger को मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में रखो, मिडल फिंगर को वेलोसिटी की डायरेक्शन में रखो, तो थंब बताता है बेटा डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फोर्स, मतलब इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगेगा ऊपर की तरफ। अब इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज है, अल्टीमेटली एफ एम किधर आ जाएगा हमारा, नीचे। पॉजिटिव चार्ज होता तो फोर्स ऊपर की तरफ, नेगेटिव है इसलिए नीचे की तरफ। डेट मीन्स इस कंडक्टर के मूव करने से इलेक्ट्रॉन मूव करा, इलेक्ट्रॉन मूव किया तो इस पर मैग्नेटिक फोर्स अप्लाई हुआ, मैग्नेटिक फोर्स अप्लाई हुआ तो इलेक्ट्रॉन नीचे आने लग गए, तो नीचे इकट्ठा होने लग जाएगा नेगेटिव चार्ज। आई बात समझ में? नीचे क्या आने लगेगा, नेगेटिव चार्ज। सेम वे में बेटा ऊपर यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज इकट्ठा होना चालू हो जाएगा, ऊपर क्या आने लगेगा, पॉजिटिव चार्ज। आई बात समझ में? ऊपर तो पॉजिटिव बनता जा रहा है, नीचे नेगेटिव बनता जा रहा है। ओवरऑल मैं बोल दूंगा बेटा यहाँ पर ये पॉजिटिव चार्ज पोलैरिटी होगी और ये नेगेटिव चार्ज पोलैरिटी है।
ठीक है, ओवरऑल क्या हुआ, ऊपर पॉजिटिव बन गया, नीचे नेगेटिव बन गया, या मैं ऐसे बोल दूं पॉजिटिव से नेगेटिव प्रोड्यूस हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड इलेक्ट्रॉन पर ऊपर की तरफ फोर्स लगाएगा एफ ई। नेगेटिव चार्ज पर इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगता है, तो ये ऊपर की फोर्स तरफ फोर्स लगाएगा एफ ई। ओवरऑल इसमें एक ई एम एफ इंड्यूस हो जाएगा जिसकी बैटरी की पोलैरिटी ऐसी होगी। कहने का मतलब क्या है, अगर किसी भी कंडक्टर को एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराते हैं तो इसमें ई एम एफ इंड्यूस हो जाता है। इंड्यूस होने का रीजन है मैग्नेटिक फोर्स से इलेक्ट्रॉन नीचे जाते हैं तो ऊपर पॉजिटिव चार्ज बनने लगता है। ओवरऑल इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण इलेक्ट्रिक फोर्स लगेगा, तो एक साइड पॉजिटिव पोलैरिटी बन गई, एक साइड नेगेटिव पोलैरिटी बन गई। ओवरऑल यहाँ ई एम एफ इंड्यूस हो गया। एक स्टेज बच्चों हमें ऐसी अचीव होगी जब amount of electric force that will become equal to amount of magnetic force. अरे बात समझ में कि एक स्टेज हमें ऐसी अचीव होगी जब इस पर लगने वाला इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स मैग्नेटिक फोर्स दोनों ही अपने इक्वल हो जाएंगे। कितना इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा होगा डेट इज इक्वल टू होगा ई ई वेक्टर, और कितना मैग्नेटिक फोर्स लग रहा होगा डेट इज इक्वल टू होगा वी क्रॉस बी वेक्टर। अरे बात समझ में, इतना इलेक्ट्रिक फोर्स लग रहा होगा, इतना मैग्नेटिक फोर्स लग रहा होगा। अगर बच्चों मैं यहाँ पर लिखता हूँ तो ई से तो ई कैंसिल आउट हो गया। आप अगर इलेक्ट्रिक फील्ड को इन टर्म्स ऑफ पोटेंशियल लिखना चाहो तो मैं इसको लिख सकता हूँ that will become minus के D V over D R, that will become equal to velocity vector cross of magnetic field vector. तो यहाँ से आएगा बेटा potential difference D V over D R लिख दो या डी वी ओवर डी एल लिख दो, तो ये आएगा पोटेंशियल डिफरेंस माइनस के velocity vector cross of magnetic field vector multiplied by D L, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस की स्केलर क्वांटिटी है, यहाँ से स्केलर रिजल्ट आना चाहिए, तो यहाँ क्या हो गया डॉट प्रोडक्ट। ओवरऑल अगर मैं बेटा इसको इंटीग्रेट करता हूँ सो हेयर इंड्यूस्ड ईएमएफ, वैसे हमें डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखना है, डेरिवेशन याद नहीं रखना है, लेकिन मैं पूरा कॉन्सेप्ट आपको बता रहा हूँ। ओवरऑल इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा माइनस के velocity vector cross of magnetic field vector dot of length vector. ये इसका एग्जैक्ट फॉर्मूला है। जैसे मैंने पहले जो आपको बताया था ना induced EMF equal to V L B, यहाँ पर तो अगर तीनों चीज़ें परपेंडिकुलर हो तब ये वी एल बी आता है, लेकिन इससे सारी कहानी क्लियर नहीं होती। प्रॉपर वे में अगर इसका फॉर्मूला लिखा जाए तो प्रॉपर वे में फॉर्मूला बनता है बेटा माइनस के velocity vector cross of magnetic field vector dot L vector, और इससे हम इंड्यूस्ड ईएमएफ को निकाल पाते हैं। इससे हम direction of magnetic field, direction of length vector, velocity vector कौन सा लेना है कौन सा नहीं लेना है, वो सारी बातें हम पता लगा पाते हैं।
इवन मैं ये वाले क्वेश्चन को इस फॉर्मूले से सॉल्व कराऊंगा, ये मैंने जो प्लेन वाला क्वेश्चन कराया था, इससे जब आप करोगे तो आपको ये पूरा न्यूमेरिकल समझ में आ जाएगा, सारे केसेस अच्छे से समझ में आएंगे। पहले बेटा एक बार वापस से कंपाइल कर लेते हैं। कोई भी कंडक्टर को जैसे ही एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराया तो ईएमएफ इंड्यूस हुआ। पहली बात बनती है कि इंड्यूस हुआ क्यों, वो मैंने एक्सप्लेन किया। सेकंड, इंड्यूस हुआ तो कितना आया, तो इसको मैंने प्रॉपर वेक्टर फॉर्मेट में निकाला है, velocity vector cross of magnetic field vector dot of length vector, right. अब देखिए, अब एक एक केस को समझना, आपको सारी बातें अच्छे से समझ में आने लगेंगी। जैसे पहला केस है, ये हमें मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है, ठीक है। इस मैग्नेटिक फील्ड में ये कोई भी कंडक्टर है जिसको हम मूव करा रहे हैं विद अ, ये कोई भी मैग्नेटिक फील्ड है जिसमें हम मूव करा रहे हैं कंडक्टर को विद अ वेलोसिटी। सेकंड केस है, मैं बोल देता हूँ कि आपको बेटा मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है, ठीक है। इसमें बेटा ये कोई भी कंडक्टर है जिसको हम मूव करा रहे हैं विद अ वेलोसिटी, ठीक है। थर्ड केस है, ये हमें एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है, इसमें ये कोई भी कंडक्टर रखा है, इसको हम मूव करा रहे हैं विद अ वेलोसिटी भी। एक एक पॉइंट को हम समझाएंगे अलग अलग केसेस से। अब मैं बोल देता हूँ बेटा फोर्थ केस है, लेट से मैं बोल देता हूँ ये मुझे एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड दिया है और मैं बोल देता हूँ बच्चों ये कोई भी एक कंडक्टर है, एक सेकेंड, ये कोई भी एक कंडक्टर है जिसको मैं मूव करा रहा हूँ विद अ वेलोसिटी भी, ठीक है, और ये वर्टिकल से एंगल बना रहा है थीटा। पहले इन चार केसेस के लिए बातचीत करते हैं, इंड्यूस ईएमएफ क्या होगा। तो अब मैंने कंडक्टर्स को सीधा टेढ़ा मेढ़ा मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को भी चेंज किया है ताकि हम बात को अच्छे से समझ पाए, ठीक है। देखो बच्चों, अगर कोई भी कंडक्टर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में मूव कर रहा है तो डेफिनेटली ईएमएफ इंड्यूस करेगा। अमाउंट ऑफ इंड्यूस ईएमएफ होने वाला है हमारा V cross B dot L, minus negative nature को बता रहा है लेकिन अमाउंट होने वाला है this one, V cross B dot of L vector, that is a amount of induced EMF, right. चलिए चेक करके देखते हैं भाई कि यहाँ पर इंड्यूस ईएमएफ क्या होगा। देखो बच्चों, अगर मैं यहाँ से रिजल्ट निकालूं, अगर V और B पैरेलल हो गए, लेट वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड पैरेलल है, ठीक है, पहली बात समझ लेना, एक एक इंपॉर्टेंट बातें हैं ये सारी। अगर वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड पैरेलल हैं, क्रॉस प्रोडक्ट में आता है अपना sine theta, V V sine theta, parallel है तो थीटा क्या हो गया, जीरो, थीटा जीरो तो साइन जीरो जीरो, मतलब ये वाली टर्म क्या बन गई, जीरो। अल्टीमेटली इंड्यूस ईएमएफ होगा जीरो। अगर वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड पैरेलल हो गए तो इंड्यूस ईएमएफ होगा जीरो। दूसरी बात, let velocity and length are parallel, ठीक है। अब देखो v क्रॉस v, अगर इन दोनों का मैं क्रॉस प्रोडक्ट कर रहा हूं तो इनसे एक नया वेक्टर मिलेगा जो इन दोनों का क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। सही बात है, इन दोनों से क्या होगा बेटा, परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। अगर यहाँ पर मैं बातचीत करूं बेटा, लेंथ और वेलोसिटी पैरेलल है, कहने का मतलब क्या है, ये वाला केस, यहाँ पर अगर आप देखोगे लेंथ और वेलोसिटी दोनों पैरेलल है, ठीक है। तो हुआ क्या, जैसे ही बेटा यहाँ पर मैंने v क्रॉस v किया, ठीक है, v क्रॉस v किया, ये साइन 90 था, इनकी जो डायरेक्शन आएगी v क्रॉस b से, इसमें अगर डायरेक्शन निकालोगे क्रॉस प्रोडक्ट से तो ये अंदर की तरफ है, तो ये डायरेक्शन हमारी किधर आ रही है, नीचे, मतलब कि इन दोनों के परपेंडिकुलर वेक्टर आएगा। डेट मीन्स जो नया वेक्टर आ रहा है वो लेंथ के भी क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर। बता रही समझ में, ये तो दोनों पैरेलल है, यहाँ से जो वेक्टर आ रहा है वो परपेंडिकुलर आ रहा है, मतलब वो लेंथ के भी क्या हो गया, परपेंडिकुलर। डॉट प्रोडक्ट में क्या निकल के आता है बेटा, कॉस थीटा, मतलब कि डॉट प्रोडक्ट में जो थीटा आएगा वो 90 आएगा। ओवरऑल यहाँ पर भी इंड्यूस ईएमएफ क्या होगा, जीरो। अगर ये V और B L parallel है, या मैं ऐसे बोल दूं बेटा लेंथ और मैग्नेटिक फील्ड पैरेलल है, लेंथ और मैग्नेटिक फील्ड पैरेलल है, यहाँ से जो नया वेक्टर आएगा वो मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर, लेंथ मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल है, मतलब नया वेक्टर लेंथ के भी परपेंडिकुलर, तो यहाँ पर भी फाई हो जाएगा हमारा 90, तो इंड्यूस ईएमएफ होगा जीरो। कहने का मतलब क्या है, अगर कोई भी दो पैरामीटर पैरेलल हो जाते हैं तो इंड्यूस ईएमएफ जीरो होता है। कोई भी दो पैरामीटर अगर पैरेलल है तो इंड्यूस ईएमएफ जीरो होता है। बस इसी बात को यहां पर समझ लो, वेलोसिटी मैग्नेटिक फील्ड पैरेलल है, वेलोसिटी मैग्नेटिक फील्ड पैरेलल है, इंड्यूस ईएमएफ कितना होगा, जीरो। ऐसा नहीं है हर केस में ईएमएफ इंड्यूस हो, उन्हीं केस में ईएमएफ इंड्यूस होगा जहां पर ये तीनों आपस में परपेंडिकुलर हो, ठीक है। अगर वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड पैरेलल तो इंड्यूस ईएमएफ जीरो। क्यों हुआ जीरो? क्योंकि V V sine zero, sine zero is zero. अगर लेंथ और वेलोसिटी पैरेलल है, लेंथ और वेलोसिटी पैरेलल है तो वेलोसिटी क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड नया वेक्टर आएगा जो इन दोनों पे परपेंडिकुलर है, लेकिन लेंथ तो वेलोसिटी की डायरेक्शन में है, मतलब नया वेक्टर लेंथ के भी परपेंडिकुलर और लेंथ के परपेंडिकुलर तो कॉस 90 जीरो, डेट मींस कोई भी दो पैरामीटर पर पैरेलल है तो इंड्यूस ईएमएफ जीरो, तो यहां पर भी क्या हो जाएगा, जीरो, करेक्ट।
आ रही बात समझ में? अगर बेटा इस वाले में बातचीत करूं, हाँ जी, लेंथ है वाई में, वेलोसिटी है एक्स में, मैग्नेटिक फील्ड है जेड में, तो इंड्यूस ईएमएफ हमारा यहाँ पर बन जाएगा वी एल बी, तीनों परपेंडिकुलर है। वेरीफाई कर सकते हो फॉर्मूला से, करके देखते हैं। हाँ भाई, velocity cross magnetic field, angle कितना है वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड में 90, साइन 91 हो गया। यहां से जो डायरेक्शन आएगी ये एक्स में, ये जेड में, तो इन दोनों से जो नई डायरेक्शन आएगी वो वाई में आएगी। लेंथ किस में है, वाई में, मतलब कि दोनों पैरेलल, कॉस जीरो क्या हो गया वन। आ रही ना बात समझ में? तो इंड्यूस ईएमएफ इस वाले केस में होगा पी एल बी। बस इस फॉर्मूला को समझोगे तो हर टाइप के क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाओगे। जैसे बच्चों इस वाले में अगर मैं बातचीत करूं तो इसकी लेंथ के मैं दो कंपोनेंट ले सकता हूं, एक तो इसके अलोंग आएगा एल कॉस थीटा और एक इसके अलोंग आएगा एल साइन थीटा। मैंने इंक्लाइन का नहीं पढ़ा, मैंने क्या किया इस रॉड को दो रॉड में तोड़ दिया, एक एल कॉस थीटा की रॉड है, एक एल साइन थीटा की रॉड है। जो एल कॉस थीटा की है ये वी वेलोसिटी से जा रही है, ये एल साइन थीटा की वी से जा रही है, ठीक है, ऐसे बोल सकता हूं। हाँ जी, एल साइन थीटा लेंथ भी इधर है, वेलोसिटी भी इधर है, दोनों पैरेलल हो गए। इसके लिए तो इंड्यूस ईएमएफ जीरो, और इसके लिए यहाँ पर लेंथ वाई में, वेलोसिटी एक्स में, मैग्नेटिक फील्ड जेड में, तो इसके लिए नॉन जीरो। तो कितना बना induce EMF, B, effective length कितनी है, L cos theta multiplied by velocity, तो ये आ गया बच्चों हमारा V L B cos theta. आ रहा है समझ में? टेढ़े मेढ़े कुछ भी कंडक्टर दे दे, इस तरीके से सोचा जाता है। लिख लो इसे। अब आपको बेटा जो मैंने प्लेन वाली प्रॉब्लम कराई थी वो समझ में आ गई होगी। ये एकदम सिंपल सा तरीका है हमारा इंड्यूस ईएमएफ की वैल्यू को निकालने का। चलिए आगे की बातचीत करते हैं और केस ले लेते हैं, ठीक है। चलो जैसे नेक्स्ट प्रॉब्लम मैं ले लेता हूँ फिफ्थ। लेट से बच्चों ये आपको दिया हुआ है, ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है पी, और यहाँ पर बच्चों ये कोई भी एक कंडक्टर है, ठीक है, ये कोई भी कंडक्टर है जो कि एंगल फॉर्म कर रहा है यहाँ पर थीटा टोटल, और ये we velocity से मूव कर रहा है। इंड्यूस ईएमएफ कितना होगा ये बताना है आपको। बोला है ये वाली लेंथ है एल और ये वाली भी लेंथ है एल। अगला ये वही यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, ये कोई भी कंडक्टर है, ये पूरा सिस्टम वी वेलोसिटी से आगे जा रहा है, length L, length L, length L, induced EMF कितना होगा ये बताना है आपको, ठीक है। एक ये वाला केस है, एक ये वाला केस है, दोनों में Induced EMF की वैल्यू को हमें निकालना है। Value of Induced EMF हमारी यहाँ पर क्या होगी, चलिए चेक करते हैं बच्चों कैसे निकालेंगे वैल्यू ऑफ Induced EMF हमारा क्या होगा। जो सॉल्व कर रहे हैं वो अपना सॉल्व करो, बाकी मेरे साथ समझ लो। देखो भाई यार बात ऐसी है, ये पूरा कंडक्टर का जो सेट है ये वी वेलोसिटी से हमारा आगे जा रहा है, तो ये कंडक्टर का सेट है ये वी वेलोसिटी से आगे जा रहा है। अगर बेटा मैं यहाँ पर इसको स्प्लिट करूँ तो ये एंगल है थीटा बाई टू, ये वाला एंगल भी है theta by two, right. Let me एक लेंथ तो इधर आएगी L cos theta by two, एक लेंथ इधर जाएगी L sine theta by two. Same way में इस एल की एक लेंथ तो इधर आएगी L cos theta by two, एक लेंथ इधर जाएगी L sine theta by two. आ रही बात समझ में? एक तो इधर चला गया L sine theta by two और एक इधर जाएगा L cos theta by two. तो मुझे दिया हुआ क्या है, एक तो ये कंडक्टर है जिसकी लेंथ है two L sine theta by two जो कि वी वेलोसिटी से आगे जा रहा है, और एक ये कंडक्टर है जिसकी लेंथ है two L cos theta by two, sorry L cos theta by two, L cos two L cos theta by two, और ये भी हमारा वी वेलोसिटी से आगे जा रहा है, राइट। हाँ जी, अगर आप इसे चेक करोगे तो यहाँ पर लेंथ और वेलोसिटी पैरेलल, इसके लिए तो Induced EMF जीरो, सीधा सीधा बोल दूँ। हाँ जी, यहाँ पर लेंथ और वेलोसिटी परपेंडिकुलर हैं तो यहाँ Induced EMF आएगा मैग्नेटिक फील्ड बी, भाई लेंथ वाई में, वेलोसिटी एक्स में और मैग्नेटिक फील्ड जेड में। तो ये हो गया बेटा मैग्नेटिक फील्ड बी, लेंथ हो गई हमारी two L sine theta by two, velocity हो गई वी। ओवरऑल मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ Induced EMF की वैल्यू आएगी two V L V sine theta by two. Overall induced EMF की जो वैल्यू आएगी that will become two V L V sine theta. आई बात समझ में? ठीक है, एकदम आसान है ना, बस यार चीज़ों को समझना है, कुछ भी नहीं है ऐसा, मतलब कोई हार्ड एंड फास्ट कॉन्सेप्ट नहीं है, एक बार समझ में बैठ जाता है ना तो बड़ी आसानी से सॉल्व होता है। तो इसका Induced EMF कितना होगा, two V L V sine theta by two. चलिए अगले क्वेश्चन की बातचीत करते हैं। यहाँ पर Induced EMF क्या होगा इसको डिटरमाइन करके देखते हैं, वैल्यू ऑफ Induced EMF अपनी इसके लिए क्या आने वाली है। देखो बच्चों, जो सॉल्व करना है वो तो अपना सॉल्व करो, वो बाकी मेरे साथ समझ लो। अगर बेटा मैं यहाँ पर चेक करूँ, ये लेंथ है, ये परपेंडिकुलर मूव कर रहा है तो इसमें एक बैटरी बनेगी। सेम ये लेंथ परपेंडिकुलर मूव कर रही है तो इसमें एक बैटरी बनेगी।
सेम ये परपेंडिकुलर मूव कर रही है, एक बैटरी यहाँ पर बनेगी, एक बैटरी यहाँ पर भी बनेगी। बट अगर मैं इस हॉरिजॉन्टल में बातचीत करूँ तो लेंथ और वेलोसिटी पैरेलल है, तो यहाँ पर तो ई नहीं आएगा और इसमें भी ई नहीं है, करेक्ट। मैंने क्या किया, किया कहाँ कहाँ बैटरी बनने वाली है उसको चेक कर लिया। अगर वैल्यू ऑफ इंड्यूस ईएमएफ इसमें लिखा जाए ई, तो ये कितना होगा बी एल वी, इसमें भी ई लिखा जाए तो क्या आएगा बी एल वी। सेम यहाँ पर भी ई लिखा जाए तो बी एल वी होगा और इधर भी लिखा है तो बी एल वी होगा। सही है बात। अब बस मुझे नेट ईएमएफ बताना है। देखो बच्चों ऊपर एक बैटरी है, ये दोनों पैरेलल में कनेक्टेड हैं तो पैरेलल का भी सेम ईएमएफ आता है ई, अगर आइडेंटिकल बैटरी हो, और एक नीचे बैटरी है ई, अगर अब ये सीरीज में हो गए तो ई नेट हो जाएगा थ्री बी एल वी। कितना होगा इस पूरे सिस्टम का net EMF, that is equal to three B L V. बात आ रही है समझ में? एकदम आसान सा कॉन्सेप्ट है कि net induce EMF which is equal to होने वाला है हमारा थ्री बी एल वी। तो इस टाइप से अगर कंडक्टर को कैसे भी टेढ़ा मेढ़ा करके रख दे, हम इनको अटेम्प्ट कर सकते हैं। क्लियर? जैसे अब मैं प्लेन वाले क्वेश्चन की वापस से बातचीत करूं कि ये बेटा प्लेन हमें दिया हुआ था, जो इसकी ये विंग्स हैं, ये तो क्या था बेटा बी एच, ये मैं बोल देता हूं एल लेंथ थी, ये इसकी बी विड्थ थी, वेलोसिटी इसकी इधर थी और वर्टिकल मैग्नेटिक फील्ड अंदर है। ठीक है, अब सारी लेंथ के रेस्पेक्ट में हम चेक करते हैं इंड्यूस ईएमएफ क्या होगा। तो देखिए ये बी एच है, ये वाली लेंथ पैरेलल है, इन दोनों का कोई भी कॉम्बिनेशन नहीं बना, ये दो पैरेलल हो गए तो इन दोनों का नहीं बना। फिर मैंने चेक किया बी एच का इस वाली लेंथ के साथ, पहले मैंने बी एच का इस वाली लेंथ के साथ चेक किया, कुछ भी नहीं बैठा। अब मैं इस वाली के साथ चेक करता हूँ, अगर मैं बी एच को इस लेंथ के साथ लूँ तो वेलोसिटी और लेंथ पैरेलल है, तो बी एच का इस लेंथ के साथ भी नहीं बना, मतलब बी एच के लिए तो इंड्यूस ईएमएफ जीरो। समझ में आ रहा है? दो ही लेंथ है, वर्टिकल के लिए तो इसके कारण जीरो, हॉरिजॉन्टल के लिए लेंथ और वेलोसिटी पैरेलल, राइट। चलिए वीवी के लिए बातचीत करें तो वीवी के लिए इस वाली लेंथ में लूँ तो लेंथ और वेलोसिटी दोनों पैरेलल, इसके लिए तो रोल नहीं है। बट इसमें अगर मैं बातचीत करूं तो लेंथ इधर है, मैग्नेटिक फील्ड अंदर है, वेलोसिटी एक्स में है, तीनों परपेंडिकुलर हो गए, इसलिए मैंने बोला था इंड्यूस ईएमएफ होगा बी बी एल बी। आई बात समझ में नहीं आई, ठीक है, क्लियर। तो ये बेटा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि कोई भी कंडक्टर को अगर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में मूव करा रहे हैं तो डेफिनेटली वहां पर ईएमएफ इंड्यूस होगा and amount of induce EMF होता है हमारा बी एल बी।
राइट। तो बच्चों ये पूरे कॉन्सेप्ट से रिलेटेड आप प्रॉब्लम सॉल्व करना। स्टिल अगर आपकी कहीं भी कोई भी क्वेरी आए, अगर आप किसी भी क्वेश्चन में अटक जाओ तो आप पूछ सकते हो अपने रेस्पेक्टिव टेलीग्राम ग्रुप पर। जस्ट आपको बस अपनी क्वेरी पोस्ट करनी है, विद इन अ 24 आवर्स में हम आपकी क्वेरी क्लियर कर देंगे। तो बने रहिए, देखते रहिए। और अगर आपको हमारी वीडियोज अच्छी लगती हैं, आपको लगता है कि आप यहाँ से सीख रहे हो, आप अपने NEET की मंजिल पर पास में पहुँच रहे हो, तो अपने दोस्तों को भी रिकमेंड करिए। सो बच्चों, wish you all the best. Thank you for watching this video.